एक लड़की जो कि बहुत ही खूबसूरत और दबंग किस्म की होती है, जो कि एक कवयित्री होती है, उसका प्यार एक मंत्री के साथ हो जाता है, वो एक एमएलए होता है ओहदे से, और जब दोनों में प्यार होता है, दोनों साथ रहते हैं। जब लड़की प्रेग्नेंट होती है तो तब खुलता है राज, और राज खुलने पर हो जाती है लड़की की हत्या। ये एक ऐसी घटना है जिसको सुनकर आप विचलित हो सकते हैं, आप परेशान हो सकते हैं कि ऐसा भी कोई कर सकता है। अगर आपको इस घटना को पूरा जानना है तो बने रहिए वीडियो मेरे साथ लास्ट तक। राम राम, नमस्कार, मैं Mahak चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने लखनऊ की सच्ची घटना, जहाँ पर एक व्यक्ति होता है जो कि बहुत ही दबंग किस्म का होता है और जो कि एक नेता भी है। नेता जब वो है तो वहीं पर एक बच्चे का अपहरण हो जाता है, और जब बच्चे का अपहरण होता है तो करीबन छह दिनों तक पुलिस उसको ढूंढती रहती है, जो कि एक बहुत बड़े व्यापारी का बच्चा होता है, और छह दिनों तक पुलिस को वो नहीं मिलता है। जब मिलता है वहीं के एक एमएलए के घर, अमरमणि त्रिपाठी, और अमरमणि त्रिपाठी के घर पर वो मिलता है। तो फिर जब वहां पर किडनैप हुआ बच्चा मिलता है तो सरकार को उसका जो पद है वो उससे वापस लेना पड़ता है, और वापस लेने के बाद उससे सत्ता की पावर तो चली जाती है, लेकिन उसके पास अपनी काफ़ी पावर थी पैसे की, और बहुत सारी उसकी इधर उधर जैक थी, जानकारी थी, तो इस वजह से वो व्यक्ति बहुत ही दबंग किस्म से रहता है। उधर एक लड़की होती है जिसका नाम होता है मधुमिता शुक्ला, जिसका पिता की ब्रेन स्ट्रोक के चलते मृत्यु हो जाने के बाद सारे परिवार का बोझ उसी लड़की पर आ जाता है। जब उस लड़की पर सारे परिवार का बोझ आता है तो वो लड़की अपने परिवार को चलाने के लिए कविताएं लिखने लगती है, और जब कविताएं लिखती है तो फिर वो बहुत अच्छी कवयित्री बन जाती है, और कवयित्री बनने के बाद अब जिस भी मंच पर वो जाती वहीं पर उसकी वाही वाही होती। दिखने में भी काफी सुंदर और काफी दबंग किस्म की वो लड़की थी, कोई भी उसको देखे तो मोहित उसकी तरफ हो जाता था। तो ऐसा एक सिलसिला चला आ रहा था। अब एक दिन वो ऐसा आता है जब उस अमरमणि की मुलाकात उस लड़की से हो जाती है जिसका नाम होता है मधुमिता शुक्ला। जो अमरमणि है उसकी पत्नी का नाम भी मधुमती त्रिपाठी होता है और उसका नाम होता है मधुमिता शुक्ला। दोनों के सेम जैसे नाम होते हैं, लेकिन जब वो लोग एक दूसरे से मिलते हैं तो उनमें बहुत ज़्यादा प्यार बन जाता है और वो एक दूसरे के रिलेशनशिप में आ जाते हैं। वो लोग साथ साथ रहते हैं। ऐसी कौन सी जगह है जहाँ वो साथ नहीं जाते, वो सभी जगह अच्छे से घूमते, इंडिया ही नहीं बल्कि बाहर भी विदेशों तक भी वो लोग घूम कर आए। जब वो लोग साथ में रहते और घूम कर आते तो वो लड़की प्रेग्नेंट हो जाती है। पहली बार जब प्रेग्नेंट होती है तो उसका अबॉर्शन करा दिया जाता है। फिर कुछ समय निकलता है, फिर दूसरी बार वो प्रेग्नेंट होती है, फिर उसका एबॉर्शन करा दिया जाता है। फिर कुछ समय ऐसे ही घूमते घामते निकलता है तो फिर से उसका तीसरी बार अबॉर्शन करा दिया जाता है। अब चौथी बार जब वो प्रेग्नेंट होती है तो फिर वो कह देती है कि अब मैं इस बच्चे को जन्म दूंगी। जब वो उस बच्चे को जन्म देने के लिए कहती है तो जो वो व्यक्ति है उसको गुस्सा आ जाता है और वो दोनों अलग अलग हो जाते हैं। वो लड़की अपने फ्लैट पर जब होती है, वो फ्लैट भी उसी व्यक्ति ने उसको दिलवाया था, उसमें जब होती है तो जो वो व्यक्ति है।
जिसका नाम है अमरमणि त्रिपाठी, उसका जो शार्प शूटर और एक और उसका गेस्ट जो रिश्तेदार है वो आता है तो वो दोनों जब घर पर आते हैं तो वो अपने जो उनका नौकर है उसको चाय बनाने के लिए भेजती है। तो जैसे ही वो चाय बनाने के लिए जाता है तो उसको गोली की आवाज़ ज़ोर से सुनाई देती है। जब गोली की आवाज़ सुनाई देती है तो वो वापस आता है तो देखता है वो लड़की मधुमिता शुक्ला ज़मीन पर पड़ी हुई है और जैसे ही वो ज़मीन पर गिरी देखता है तो वो शोर मचाता है इधर उधर के लोग आते हैं और वो लोग वहाँ से भाग जाते हैं। वहाँ पर मीडिया और पुलिस वाले सभी लोग इकट्ठा हो जाते हैं। जब सभी लोग इकट्ठा होते हैं तो उसके जो बॉडी है उसको पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाता है। जब पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाता है तो उस लड़की के पेट में सात महीने का बच्चा होता है और जब सात महीने का बच्चा उसमें निकलता है तो ये खबर अखबारों की सुर्खियाँ बन जाती है, सोशल मीडिया पर बहुत ज़ोरों से वायरल होने लगती है। जब ज़ोरों से वायरल होती है तो इस पर सरकार को गौर करना पड़ता है। उधर उस लड़की की बहन निशा शुक्ला जब केस को दायर करने के लिए जाती है, उनके खिलाफ एफआईआर करने जाती है, वो जो अमरमणि थे त्रिपाठी जी, लेकिन पुलिस उसके खिलाफ कोई भी तहरीर नहीं लेती है। जब भी वो लिखती है तो पुलिस उस पर हाथ छोड़ती है। वहाँ पर एक महिला इंस्पेक्टर थी जो उस पर हाथ छोड़ती है, तो इसी के चलते वो वहाँ पर तहरीर नहीं लिख पाती और वापस आ जाती है। लेकिन जब ये चीज़ फैलती है, सोशल मीडिया पर ये खबर आग की तरह फैलती है, तो उसकी तहरीर लिख ली जाती है और जैसे वो परिवार वाले कहते हैं उन्हीं के कहने से उसकी जो रिपोर्ट है उसको सीबीआई जांच के, सीबीआई वाले जो हैं उनके अंडर में कर दिया जाता है और वो भी उत्तराखंड के लोग होते हैं जो उनके इस केस को सॉल्व करते हैं। जैसे ये केस सॉल्व होता है तो उन सभी को उम्र कैद हो जाती है, लेकिन उम्र कैद जो हुई थी वो सिर्फ और सिर्फ नाम के लिए हुई थी, क्योंकि वो बीमारी का अक्सर बहाना कर कर जेल से पत्र लिखकर अक्सर बाहर रहते थे। यहाँ तक कि जब वो लोग अंदर रहते थे उनके कुछ परिवार वालों ने इलेक्शन भी लड़े और वो लोग इलेक्शन जीते भी। तो, तो ये एक ऐसा एक ऐसा परिवार था जिसने एक लड़की की जान ले ली, दूसरा एक लड़के को किडनैप कर लिया, लेकिन अभी भी इनका सरकार पे कुछ नहीं बिगड़ा। ऐसा अगर दबंग परिवार से किसी का पाला पड़ जाता है तो वो कुछ नहीं कर पाता है। इस कहानी से हमें सिर्फ यही सीख मिलती है। कैसी लगी कहानी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बहुत जल्द फिर आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। देखते रहिए क्राइम लहर। जय हिंद, जय भारत।